मैं Ashish Pandey आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं Ashish pandey tutorials में। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नई कविता फिर से लेकर के आया हूं। कविता का नाम है Thetruebeauty, जैसा कि आप लोग थंबनेल पे देख ही लिए हैं, और इसका बाइलिंगुअल एक्सप्लेनेशन करूंगा आपके सामने हिंदी और इंग्लिश भाषा में। तो ये कविता हमारे दैनिक जीवन के लिए भी हमको बहुत कुछ सीख देती है। प्रेम क्या है, प्रेम किसे करना चाहिए, वास्तविक प्रेम कहाँ पर होता है, वास्तविक प्रेम किसके साथ होता है, ये सभी ढेर सारी बातें इस कविताओं से, इस कविता से हमको सीखने को मिलेगा। तो आइए जरा देखते हैं कि थॉमस केरीव साहब ने जो ये Thetruebeauty नाम की कविता लिखी हुई है, उसमें क्या ख्वाब, क्या खासियत, क्या खूबसूरती दी है। आइए हम लोग सीखते हैं और इसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास करते हैं। चलिए शुरू करते हैं मेरे दोस्तों। कविता बड़ी छोटी सी कविता है, लेकिन बड़ी प्यारी कविता है। कविता की चार लाइनों के साथ साथ दो लाइन इसका कपलेट मिला करके यहाँ पर दिया गया है। ये जो चार लाइन है वो मैंने यहाँ पर देखिए पहले ही मेंशन कर दिया है। ये फिजिकल ब्यूटी के बारे में दिया गया है, ये फिजिकल ब्यूटी के बारे में दिया गया है। क्या है जरा पढ़ते हैं। पहले आपको वही तरीका, मैं आपको पहले वर्ड्स बता दूंगा, फिर उसके बाद उसके धीरे धीरे आगे हम लोग सीखते हुए चलेंगे। लिखा ही, अब यहां पर जब जब ही आएगा तो आप ही मतलब लवर से समझेंगे। ही मतलब किससे समझेंगे? लवर से समझेंगे, उस प्रेमी से समझेंगे, ठीक है। लवर मतलब प्रेमी, प्रेमी से समझेंगे। दैट लव्स रोजी, रोज से बना है रोजी, रोज से बना है रोजी। रोजी मतलब होता है गुलाबी, ठीक है, गुलाबी। देखिए प्रेम की प्रतीक महिलाएं हैं, इसीलिए सब कुछ महिलाओं से ही संबंधित यहां पर बातें होंगी। गुलाबी, चीक मतलब आप जानते हैं गाल होता है, सभी लोग जान रहे हैं इसके बारे में। कोरल एक धातु है, एक रत्न है जो लाल रंग की होती है, बिल्कुल लाल लाल होती है। तो कोरल जो धातु है उसका नाम है मूंगा, उसका नाम है मूंगा। परंतु यहां पर जब भी कोरल आएगा तो हम मूंगा नहीं समझेंगे, बल्कि वहां पर क्या समझेंगे? लाल लाल। क्या समझेंगे मेरे भैया? लाल लाल समझेंगे, ठीक है। एडमायर, एडमायर मतलब होता है प्रशंसा करना। एडमायर मतलब क्या होता है? प्रशंसा करना। एडमायर मतलब होता है प्रशंसा करना, ठीक है। एडमायर मतलब प्रशंसा करना, ठीक है। अच्छा, आप मेरे साथ ये जो वर्ड्स बोलता हूं, देखो जगह कम है, थोड़ी सी स्लाइड ज़्यादा डिजाइन में बनाई गई है, इसलिए आप इसे लिखते रहा करो। मैं अगली बार से कोशिश करूंगा ये डिजाइन वगैरह थोड़ा ना रहे, साफ साफ पेज जैसे आपका पहले वाले the character of happy life में था वैसा रहेगा, ठीक है। तो लिखने की कुछ जगह हमें मिल पाएगी।
<clears throat> आगे लिखा गया है from star like, star like जो लिखा गया है यहाँ पर स्टार मतलब होता है तारा और लाइक मतलब की तरह, तो स्टार मतलब तारों की चमक, तारों की तरह या तारों के जैसी। अब तारों के जैसी नहीं, तारों के जैसी चमचमाती हुई या चमकती हुई। डथ जो है हमने आपको पहले ही बता रखा था कि ये टी एच जो होता है उसे हम लोग ई एस फॉर्म कहते हैं। तो डज, सीक मतलब होता है तलाश करना या खोजना। सीक मतलब क्या होता है? खोजना या तलाश करना। देखिए मैं अगर यहाँ पे खोजना लिख रहा हूं और अगर एक्सप्लेनेशन में तलाश करना भी बोलूं तो आप घबराना मत, बात एक ही है, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखा गया है, ओल्ड टाइम। ओल्ड टाइम मतलब समय का, समय की गतिक्रम या जैसे जैसे समय बीतता है या पुराना समय, ठीक है। मेक्स these DK, DK मतलब होता है क्षय होना। क्या होता है? क्षय होना, या इसी को हम कहते हैं नष्ट होना। क्या कहेंगे भैया? नष्ट होना, ठीक है, नष्ट होना। सो फ्लेम, फ्लेम मतलब होता है ज्वाला। फ्लेम मतलब क्या होता है? ज्वाला। लेकिन यहां पर ये जो ज्वाला हम लोग समझेंगे वो कौन वाली ज्वाला समझेंगे? प्रेम ज्वाला। कौन सी समझ ज्वाला समझेंगे? प्रेम ज्वाला। वेस्ट अवे, वेस्ट अवे मतलब नष्ट हो जाती है या बर्बाद हो जाती है, नष्ट हो जाना, ठीक है। इतनी बातें आप सबको समझ में आ गई। मैं एक बार जल्दी जल्दी से सभी वर्ड्स फिर से बोल देता हूं। हमने कहा लव्स, लव मतलब प्रेम करना। ही जब भी आएगा आप प्रेमी के लिए बोलोगे। रोजी, रोजी मतलब गुलाबी। चीक, चीक मतलब गाल। जब मैं बोलूं तो आप मेरे साथ बोलो, ठीक है। इससे क्या होगा, आपको पूरा पूरा याद हो जाएगा और आपका एकदम बढ़िया तैयारी हो जाएगी। मेरा अपना मानना है कि यदि हमको कविता अच्छे से समझ में आ गई, पोएम हमको अच्छे से समझ में आ गई, तो फिर हमको कभी भी इसमें प्रॉब्लम होने वाली बात नहीं। और मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप मेरे साथ जैसा जैसा कह रहा हूं वैसा वैसा करोगे तो अभी की अभी कविता पूरी आपको याद हो जाएगी। इतना मेरे ऊपर विश्वास आप कर सकते हैं, ठीक है। और अ कोरल लिप, कोरल हमने कहा लाल लाल मूंगा एक धातु होती है, रत्न होता है, उसकी तरह हम लोग कोरल करेंगे। कोरल जब भी आएगा तो लाल लाल से अर्थ रखेंगे। एडमायर, एडमायर मतलब प्रशंसा करना। स्टार लाइक मतलब तारों की तरह चमकती हुई। आईज मतलब आंखें। डथ सीक, सीक मतलब खोजना। फ्यूल मतलब होता है ईंधन। टू मेंटेन इन्फिनेटिव लिखा गया है, क्या करने के लिए? बनाए रखने के लिए। फायर्स, फायर्स मतलब अपने अंदर की ज्वाला को, प्रेम की अग्नि को। एस क्योंकि ओल्ड टाइम, ओल्ड टाइम ये जो बीतता हुआ समय है, दीज डी के इसे क्या कर देगा? नष्ट कर देगा। सो हिज फ्लेम्स, फ्लेम्स मतलब प्रेमाग्नि या प्रेम की ज्वाला, वेस्ट अवे समाप्त हो जाएगी, ठीक है। ये वर्ड्स आपको क्लियर हो गए सभी। अब आइए एक्सप्लेन करते हैं, पहले हिंदी में फिर आपको इंग्लिश में एक्सप्लेन करूंगा। दोनों भाषाओं में एक्सप्लेन करूंगा, आप टेंशन ना लेना, ठीक है।
तो पहली लाइन में लिखा गया he that loves a rosy cheek. He, he मतलब वो, वो मतलब कौन, कौन प्रेमी, वो प्रेमी जो loves a rosy cheek, loves a rosy cheek. अब जब प्रेमी होगी तो प्रेम किसको करेगा मेरे भैया? जब प्रेमी होगा तो प्रेम किसको करेगा? अपनी प्रेमिका को। किसको करेगा? अपनी प्रेमिका को, या अपनी प्रेयसी को, या हीरो है अपनी हीरोइन को, या नायक है अपनी नायिका को प्रेम करेगा। तो ऐसा प्रेमी, ऐसा प्रेमी जो अपनी प्रेमिका के, ऐसा प्रेमी जो अपनी प्रेमिका के रोजी चीक, गुलाबी गुलाबी गालों से, ऐसा प्रेमी या वह प्रेमी जो अपनी प्रेमिका के गुलाबी गुलाबी गालों से, और या कोरल लिप एडमायर्स, या उसके, अब इसे दूसरी लाइन समझने से पहले आप इसे तीसरी लाइन समझो, ठीक है। तो क्या कहेंगे? वह प्रेमी जो अपनी प्रेमिका के गु-, गुलाबी गुलाबी गालों से या कोरल लिप, कोरल लिप लाल लाल होठों की प्रशंसा करता है, लाल लाल होठों की प्रशंसा करता है, और फ्रॉम स्टार लाइक आईज, या तारों की तरह चमकती हुई आंखों में डथ सीक खोजता है fuel to maintain his fire, अपने प्रेम की अग्नि को बनाए रखने के लिए ईंधन की तलाश करता है। एक बार फिर से कहूंगा, वह प्रेमी, वह आशिक, वह प्रे-, प्रेमी जो अपनी प्रेमिका के गुलाबी गुलाबी गालों से प्रेम करता है, उसके लाल लाल होठों की प्रशंसा करता है, या उसकी तारों के जैसी चमकती हुई आंखों में अपने प्रेम की ज्वाला को, अपने प्रेम अग्नि को बनाए रखने के लिए, प्रेम की अग्नि को प्रज्वलित करने के लिए, प्रज्वलित किए रखने के लिए ईंधन की तलाश करता है। As old time makes these decay, तो वह समय बीतने के साथ साथ, तो ये चीजें समय बीतने के साथ साथ मेक्स these डीके, इन्हें नष्ट कर देती हैं, अर्थात समय चक्र इन्हें धीरे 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 समाप्त कर देता है। इस प्रकार से यदि इन्हें समाप्त कर देगा, किन्हें? Rosy cheek, coral lip, star like eyes, अगर ये इन्हें समाप्त कर देगा तो so his flames must waste away, तो उसके प्रेम की अग्नि, अर्थात उसके प्रेम में प्रज्वलित, अर्थात उसका प्रेम धीरे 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 क्या हो जाएगा? समाप्त हो जाएगा। अब एक बार फिर से कहता हूं, मैं इसे मिला करके एक्सप्लेन करता हूं। कवि ये कहना चाहता है कि ऐसा प्रेमी जो अपनी प्रेमिका के शारीरिक सुंदरता, देखो मैंने यहां पर लिखा फिजिकल ब्यूटी, शारीरिक सुंदरता से प्रेम करता है, जैसे उसके गुलाबी गुलाबी गालों से, लाल लाल होंठों से, चमकती हुई तारों जैसी आंखों से, अगर इनसे वो प्रेम करता है तो समय जैसे जैसे धीरे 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 समय बीतने लग जाता है तो उसकी गुलाबी गाल, मध्यम हो जाएंगे, फीके पड़ जाएंगे, उसकी चमकती आंखें फीकी पड़ जाएंगी, उसके लाल लाल होंठ फीके पड़ जाएंगे। क्यों? क्योंकि वृद्धावस्था शरीर को जर्जर कर देता है, और शरीर यदि जर्जर हो गया तो जिससे प्रेम उसका था, लाल लाल होंठों से, गुलाबी गुलाबी गालों से, तारों जैसी चमकती हुई आंखों से ही तो उसका प्रेम था। जब ये रहेगा ही नहीं तो उसके अंदर की जो प्रेमाग्नि होगी, जो प्रेम की ज्वाला होगी, वह भी धीरे धीरे नष्ट हो जाएगा। कवि कहता है कि ऐसी सुंदरता को हम फिजिकल ब्यूटी के नाम से जानते हैं। किस ब्यूटी के नाम से जानते हैं? फिजिकल ब्यूटी के नाम से जानते हैं। आई बात समझ में? इन इंग्लिश, इंग्लिश में देखिए, इंग्लिश में कहता है the poet awares us in by these lines, by these six lines, poet awares us that physical beauty is not permanent, that physical beauty is not permanent. A woman may have physical charms, her cheeks may be rosy, her lips may be, uh, her lips may have the faint red color like that of a coral, and her eyes may be as bright as beautiful as stars. These things will induce a person to love her, but his lover will soon decay when her beauty is gone at the arrival of old age. Because with the passage of time, this physical beauty fades away. अब देखिए, इसमें थोड़ी सी बात आपको और मैं समझाऊंगा। इसमें बहुत सारे फिगर्स ऑफ स्पीच हैं। तीन फिगर ऑफ स्पीच आपको मिलेंगे, सिमिली, मेटाफर और आपको मिलेगा पर्सोनिफिकेशन। तो यहां पर देखिए लिखा गया है रोजी चीक, क्या लिखा गया है? रोजी चीक, कोरल लिप, इस दोनों में फिगर ऑफ स्पीच आपको मिलेगा मेटाफर। क्या मिलेगा? मेटाफर। ठीक है, इन दोनों, दोनों में क्या मिलेगा? मेटाफर मिलेगा। और यहां पर लिखा है star like eyes, star like eyes, तो यहां पर आपको क्यों मिलेगा? क्योंकि लाइक आया है। यहां पर मिलेगा आपको सिमिली, ठीक है। और यहां पर लिखा है टाइम मेक्स these decay, समय को यहां पर पर्सनिफाई किया गया है, तो यहां पर फिगर ऑफ स्पीच आपको मिलेगा पर्सोनिफिकेशन, पर्सोनिफिकेशन। ठीक है, ये तीन फिगर्स ऑफ स्पीच भी यहां पर मिलेंगे। तो ये छह लाइन में, शुरू की छह लाइन में कवि ने किसके बारे में, पोएट ने किसके बारे में बताया मेरे भैया? फिजिकल ब्यूटी के बारे में बताया। तो जानकारी क्या मिलती है कि हमें सही पूछिए तो फिजिकल ब्यूटी से प्रेम नहीं करना चाहिए, परंतु आज समय प्रेम का रह ही नहीं गया है। आज केवल और केवल टाइम पास है, कोई किसी से प्रेम जल्दी करता ही नहीं है। और यदि प्रेम हो गया तो आप उसे देखेंगे कि उनमें रूप, रंग, आकार, प्रकार, जाति पात, काला गोरा, नीला पीला से कोई मतलब होता नहीं है। प्रेम तो प्रेम है, प्रेम एक शाश्वत पूजा है, ये सबके बस की बात नहीं है। ठीक है, अब देखिए जो आखिरी छह लाइंस दी गई हैं उसमें पोएट क्या समझाना चाहता है, आइए उसे देखते हैं।
देखिए क्या लिखा गया है, but a smooth and steadfast mind. Smooth बड़ा बढ़िया शब्द लिखा है। स्मूथ मतलब एकदम कांस्टेंट, एक सा रहने वाला, एकदम एक प्रकार से रहने वाला, एक सा रहने वाला, एक सा रहने वाला। स्टीडफास्ट, स्टीडफास्ट मतलब क्या होता है मेरे भैया? दृढ़। स्टीडफास्ट मतलब क्या होता है? दृढ़। आप मेरे साथ लिखते चलना, वर्ड्स मेरे साथ आप लिखते चलना, क्योंकि किसी भी पोएम की जो जान होती है वो केवल उसके शब्द होते हैं। और यदि शब्दों का बंधन आप बढ़िया से जान गए बांधना, तो फिर कविता को तो आप इस तरीके से अपने जहन में उतार सकते हो कि फिर उसकी क्या मजाल कि वो कभी आपको छोड़ दे, और हर पल कविता आपके दिमाग में चलती रहेगी। ये मेरा वादा है आपसे, ठीक है। माइंड मतलब मन, यहां पर दिमाग से नहीं अर्थ रहेगा, माइंड मतलब मन। जेंटल, जेंटल मतलब भले, अच्छे, सज्जन, सज्जनतापूर्ण, ठीक है, अच्छे विचार, अच्छे। थॉट मतलब विचार, काम मतलब शांत, डिजायर मतलब इच्छाएं, हर्ट हृदय, इक्वल समान, लव कंबाइंड प्रेम बंधे हुए एक में। किंडल, किंडल मतलब क्या होता है बोलिए, यहां पर लिख देता हूं, जागृत करना या उत्तेजित करना, ठीक है। नेवर डाइंग फायर्स, कभी न समाप्त होने वाली अग्नि, मतलब कौन सी अग्नि, अब बताया हूं पहले, आग वाली अग्नि नहीं, प्रेम अग्नि, कभी न समाप्त होने वाली अग्नि मतलब प्रेमाग्नि। Where these are not I despise, despise मतलब घृणा करना, घृणा करना, ठीक है। चीक्स, लिप्स और आईज, ठीक। अब देखिए इसमें कवि क्या बताना चाहता है, इसमें जो पोएट है वो स्पिरिचुअल ब्यूटी के बारे में बताना चाहता है। स्पिरिचुअल ब्यूटी मैंने क्यों नाम दिया, क्योंकि स्पिरिचुअल ब्यूटी दुनिया की एक ऐसी खूबसूरती होती है जो कभी भी समाप्त नहीं होती, चाहे अच्छा लगे ना रहे, आपको सुंदर दिखे ना दिखे, परंतु जो प्रेमी होता है उसे उसको स्पिरिचुअल ब्यूटी दिखाई देती है। स्पिरिचुअल मतलब जो हृदयांगम, जो हृदय में मन की सुंदरता होती है वो दिखाई देती है। तो आइए पहले हिंदी में समझते हैं फिर अंग्रेजी में। अब कभी सीधे सीधे उस फिजिकल ब्यूटी के अपोजिट बात करता है, फिजिकल ब्यूटी के अपोजिट बात करता है, सीधे सीधे मना करता है। क्यों? जैसे ही कविता शुरू हुई, पोएम, पोएम के पहले ही लाइन में क्या लिख दिया, बट। बट मतलब आप जानते हैं एडवर्जेटिव बातें होंगी। But a smooth and steadfast mind, but a smooth and steadfast mind. Smooth मतलब सदैव एक जैसा रहने वाला, स्टीडफास्ट मतलब दृढ़, परंतु एक दृढ़ और सदैव एक सा रहने वाला मन, जेंटल थॉट्स, सज्जनतापूर्वक अच्छे अच्छे विचार, एंड काम डिजायर्स और शांत इच्छाएं, hearts with equal love combined, hearts with equal love combined, सुंदर विचार, शांत इच्छाएं, समान तरह की रहने वाली हमेशा जो मन है उसकी प्रेमाग्नि, उसकी प्रेमाग्नि इक्वल लव का माइंड सदैव एक से ही बनी रहती है, हमेशा एक ही रहता है, अर्थात वो एक ही मिलकर के वो उसमें कभी भी कोई परिवर्तन आता नहीं है। किंडल नेवर डाइंग फायर्स, और ऐसे इस प्रकार से प्रेम से जुड़े हुए हृदय, हृदय इस प्रकार हृदय से जुड़े हुए प्रेमी के अंदर की जो प्रेमाग्नि होती है उनकी ज्वाला कभी भी समाप्त नहीं होती। कवि बड़े ही सख्त अक्षरों में, सख्त लाइंस में कहा, क्या कहा? वेयर these are not, जहां पर ये सभी चीजें नहीं हैं, जहां पर ये सभी चीजें नहीं हैं। क्या नहीं है? स्मूथ स्टीडफास्ट माइंड नहीं है, जेंटल थॉट नहीं है, काम डिजायर नहीं है। वहां पर जहां पर ये चीजें नहीं है, आई डिस्पाइज, मैं घृणा करता हूं लवली चीक से, चाहे कितने भी सुंदर सुंदर गाल हों मैं उससे घृणा करता हूं, कितने भी सुंदर सुंदर होंठ हों मैं उनसे घृणा करता हूं, कितने भी प्यारी प्यारी आंखें हों मैं उनसे घृणा करता हूं। क्यों ऐसा कवि ने कहा? क्योंकि ये स्पिरिचुअल ब्यूटी है, इसमें मन की सुंदरता देखी जाती है, हृदय की सुंदरता देखी जाती है, इसमें शारीरिक सुंदरता देखी नहीं जाती। अब एक एक शब्द जो कवि ने लिखा है उसके लिए बहुत ही बेहतरीन चीजें हैं। मैं बहुत ज्यादा एक्सप्लेन तो यहां पर नहीं कर पाऊंगा क्योंकि बहुत ज्यादा एक्सप्लेन करूंगा तो बहुत अधिक टाइम जाएगा, फिर भी मैं थोड़ी-थोड़ी बातें आपके साथ करता हूं। कविता का पोएम का मतलब होता है कि चीजों को अंदर से निकाल करके देना, उसकी गहराई तक घुसना। अब आप देखो, मैंने कहा स्मूथ, स्मूथ मतलब क्या होता है? एक जैसा रहने वाला। कवि स्मूथ ही क्यों लिखा? कुछ और शब्द का प्रयोग कर सकता था लेकिन नहीं किया। स्मूथ कहने का मन यह है कि यदि हृदय की सुंदरता रहे तो लाख कितनी भी बुराई अच्छाई आप कुछ भी बता दीजिए, परंतु उसका प्रेम कोई भी परिवर्तन होने वाला नहीं है। आज क्या होता है आधुनिक जीवन में, लड़के लड़कियां प्रेम करते हैं, लोग प्रेम करते हैं एक दूसरे से। अगर अगला दूसरे से बता दिया, अरे यार वो तो उनसे बात कर रही थी, तुमसे भी बात करती है। अब इतने में, अब आप यदि प्रेम करते हो तो आपका मस्तिष्क, आपका विचार एक जैसा होना चाहिए था, परंतु नहीं हुआ। आप उस पर शक किए, झगड़ा किए, झंझट किए, बिना पूछे आप उसको छोड़ दिए, बात यहीं पे खत्म हो गई। स्टीडफास्ट माइंड, दृढ़ विचार, दृढ़ मन क्यों लिखा? क्योंकि आपका मन यदि दृढ़ नहीं होगा तो आपको कोई भी बहका सकता है। प्रेम एक ऐसी पूजा है जिसमें विभिन्न प्रकार के विघ्न डाले जाते हैं, विभिन्न प्रकार के विघ्न डाले जाते हैं, तो आपका स्टीडफास्ट माइंड भी होना चाहिए। जेंटल थॉट, और अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका के विषय में अच्छे विचार आने चाहिए, गलत विचार नहीं आने चाहिए। परंतु आज एक ऐसी स्थिति है कि हर एक के मन में गलत विचार चलते रहते हैं। अगर कोई लड़का है, किसी लड़की से प्रेम करता है तो ये इस पर शक करता रहेगा, ये लड़की इस लड़के पर शक करती रहेगी, जेंटल थॉट आ ही नहीं पाएगा। प्रेम में, दोनों के प्रेम में हमेशा कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं खटपट होती रहेगी। तो ये बात। अब दूसरी और आखिरी एक बात लिखा, काम डिजायर, और इच्छाएं शांत होनी चाहिए। ये नहीं कि अब मिले, एक दूसरे से मिले तो फूल की तरह तोड़ डाले, फोड़ डाले, नहीं, ऐसा नहीं। इच्छाएं शांत होनी चाहिए, एकदम पवित्र इच्छाएं होनी चाहिए। इच्छा यदि पवित्र है तभी जाकर के आपका प्रेम शारीरिक प्रेम से बढ़कर के इस हृदयंगम अर्थात आध्यात्मिक अर्थात स्पिरिचुअल प्रेम तक पहुंच पाएगा। और यदि ऐसा आपने कर लिया तो आपका हृदय जो है, आपका हृदय जो है वो चाहे कोई भी स्थिति आ जाए आपके सामने, आपका प्रेम किसी भी तरीके से अलग नहीं होगा, वो एक जैसा ही रहेगा। और यदि इतनी चीजें आप कर लिए तो आपके अंदर प्रेम करने की अग्नि, आपका प्रेम शरीर के खत्म हो जाने, शरीर के वृद्ध हो जाने या समय के बीतने के साथ साथ आपका प्रेम कभी कम होगा नहीं। इसीलिए कवि इतनी शक्ति से कहा कि जहां पर ये सभी चीजें मौजूद ही नहीं है, जहां पर ये सभी चीजें मौजूद ही नहीं है, ऐसे गाल, होंठ या आंखों को मैं क्या करता हूं, घृणा करता हूं। I hope कि आपको अब ये बात बढ़िया समझ में आई होगी। अब आइए इसी चीज को मैं इंग्लिश में एक्सप्लेन करता हूं। But a smooth and steadfast mind, gentle thoughts and calm desires, hearts with equal love combine, kindle never dying fires. Where these are not, I despise lovely cheeks or lips or eyes. By these six lines, the poet finally tells that beauty of mind and heart is greater and everlasting than physical beauty. The poet has already told us about a woman with physical charms. Now he tells us about a woman who has better qualities, who has not better, much more better qualities. A noble woman's mind is healthy and stable. She never thinks of fierce things. Her desires are free from all harms. She always thinks about her lover gently. They are simple and pure, pious. She loves equally to all human beings. The love that a man feels for her will be true and permanent, will be everlasting, will not be short-lived. A woman who does not have these virtues is hateful, even if she is beautiful. ठीक है भैया, तो ये तो इस कविता की बातें रही। तो हमको प्रेम करना चाहिए किससे? शारीरिक प्रेम से नहीं, हमको स्पिरिचुअल प्रेम को ध्यान में रखना चाहिए, स्पिरिचुअल ब्यूटी को ध्यान में रखना चाहिए, तब आपको सच्चा प्रेम मिल सकता है। ठीक है, आइए आगे हम लोग देखते हैं सेंट्रल आइडिया।
मैं अगली कविता से एक और कोशिश करूंगा थोड़ी सी कि आपको इस कविता से सीख क्या मिली, इस चीज के बारे में भी थोड़ी कुछ चीजें मैं हिंदी या इंग्लिश में लिखूंगा सीख के बारे में, ठीक है, क्योंकि ये भी बहुत जरूरी है, क्या शिक्षा मिलती है। तो सेंट्रल आइडिया लिखा गया, in the poem the True Beauty the poet Thomas Carew says that the beautiful lips, cheeks and eyes make a woman more beautiful, but these things are mortal. Mortal मतलब क्षणभंगुर, जो मरणशील है। But these things are mortal. They decay with the passage of time. On the contrary, love based on good qualities of character and mutual affection is permanent. Beauty of character is true beauty. तो अगर कोई पूछे कि what is true beauty, तो मेरे, मैंने अपने शब्दों में लिखा beauty of character is true beauty, जो आज देखने को जल्दी नहीं मिलेगी। बहुत ही कम ऐसे प्रेमी होंगे जिनमें सच्ची सुंदरता वाकई में देखने को मिलती है। लाख बुराइयां हों, लाख कुछ भी हो, पर मुझे बुराई दिखती ही नहीं, मुझे तो कोई बुराई दिखती ही नहीं। वो प्रेम होना चाहिए। बुराई होगी, यदि लाख बुराइयां होंगी, दोनों बैठेंगे, मिलेंगे, पूछेंगे, आप मेरा बताओ, मैं आपका बताऊं, और दोनों सुधार लेंगे। तो ये जो प्रेम हुआ ये कभी भी समाप्त नहीं हो जाता। आपने देखा था कृष्णा और राधा का भी प्रेम था, ये कैसा प्रेम था? ये स्पिरिचुअल ब्यूटी था। कृष्णा मीरा का भी प्रेम था, ये भी कैसा प्रेम था? स्पिरिचुअल ब्यूटी था। अब ये आप कहें कि कृष्णा तो बहुत सारी लड़कियों से प्रेम करते थे तो हम भी करें, ना जी ना, आपकी सोच गलत है। ऐसा हम लोग विचार हम सबको नहीं करना चाहिए। प्रेम केवल एक से होता है, चाहे जब पूरी जिंदगी में कभी भी प्रेम होगा, होगा जरूर, परंतु किससे होना चाहिए? स्पिरिचुअलिटी से होनी चाहिए, उसकी कैरेक्टर की ब्यूटी से होना चाहिए, उसकी फिजिकल ब्यूटी से प्रेम नहीं होना चाहिए। तो हम लोगों ने दो चीजें सीखी आज कि True Beauty क्या है, फिजिकल ब्यूटी या कैरेक्टर की ब्यूटी। तो आप कहेंगे कि beauty of character is true beauty, beauty of physique is not true beauty. मतलब शरीर की सुंदरता वास्तविक सुंदरता नहीं है, बल्कि उसके गुणों की सुंदरता, उसके कैरेक्टर की सुंदरता, उसके चरित्र की सुंदरता, उसके मन की सुंदरता, उसके हृदय की सुंदरता ही वास्तविक सुंदरता है। ठीक है, तो ये भी पोएम आपका समाप्त हुआ और आप लोगों ने मुझे बहुत सारा प्रेम दिया। आप लोगों ने पिछली वाली कविता the character of happy life को भी बहुत लोगों ने देखा, इसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आप इस कविता को भी, इस पोएम को भी दूर दूर तक फैलाइए, खूब शेयर कीजिए, खूब लाइक कीजिए, खूब कमेंट कीजिए, ताकि मैं अगली कविता आपकी जो होगी वो होगी ऑन हिज ब्लाइंडनेस, जिसे जॉन मिल्टन ने लिखा है। बहुत ही बेहतरीन कविता है, उसको आपके सामने लेके आऊंगा। तब तक आप लोग कविता को देखते रहें, अपना आशीर्वाद, अपना प्रेम मेरे साथ बनाए रखें और मेरे चैनल को दूर दूर तक खूब शेयर करते रहें ताकि अधिक से अधिक लोगों को कविता का आनंद मिल पाए। चलिए दोस्तों, आज रखते हैं ये कविता यहीं पर, मिलते हैं एक अगली नई कविता में फिर से आपके साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।